हेलो मेरे लाडलो, मैं आपका अपना रोहित कुमार सोनी। आज मैं आपके लिए एक ऐसा वीडियो लेके आया हूँ जिसके अंदर जो बच्चे मैथ्स से बहुत ज़्यादा प्यार करते हैं, मैथ्स लवर जिनको बोला जाता है, है ना, क्लास में बोलते हैं ना ये काफ़ी ज़्यादा मैथ्स लवर है, जिनको मैथमेटिक्स प्रॉब्लम सोल्व करना काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्ट है, एकदम ऐसे लगता है कि डेप्थ में नॉलेज जानने की जिनको जिज्ञासा रहती है, है ना, उन सब, सब बच्चों के लिए अगर मैं बात करूं तो जिनको लगता है कि मैथ्स में आगे चल के उनको बीएससी, एमएससी, पीएचडी उनको उसी के अंदर करनी है, फिर जैसे बड़ी बड़ी post, data researchers, data scientist, इस लेवल की पोस्ट पे उनको काम करना है, है ना। तो आ, इस टाइप के बच्चों के लिए एक तो मैंने पहले वीडियो बनाया ही था आईएसआई नाम से, इंडियन स्टैटिस्टिकल इंस्टीट्यूट नाम से, वो वीडियो आप देख सकते हो, चैनल पे मिल जाएगा, हालांकि मैं उसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा। उसी के सिमिलर एक और वीडियो CMI, क्या है ये, सेम डिट्टो उसका भाई मान सकते हैं, क्या चीज़ है वो देखो, थोड़ा सा अमीर भाई है, क्यों अमीर है बोला मैंने, देखते रहना। अबाउट CMI, चलो उसके बारे में थोड़ा सा पहले एक दो पॉइंट पढ़ लेते हैं। नाम से ही पता लग रहा है, इसका फुल फॉर्म रहता है चेन्नई मैथमेटिकल मैथमेटिकल इंस्टीट्यूट। ये तो भैया इसका आ गया फुल नेम। अब नाम से ही पता लग रहा है चेन्नई, तो ये कहाँ पे है, चेन्नई के अंदर इंस्टीट्यूट है। चेन्नई आपका आ गया तमिलनाडु के अंदर, है ना, तो ये साउथ इंडिया के अंदर है बेटा। दूसरा चीज़ अगर इसके अकॉर्डिंग अब इस, इसके लिए अपन बात करें तो ये सेंट्रल गवर्नमेंट, स्टेट गवर्नमेंट और कॉर्पोरेशन कॉर्पोरेशन फंड के थ्रू ये आपका कॉलेज है। और इसके अगर मेन इसका फेमस क्या है ना इसके लिए, इसकी जो फैकल्टी है वर्ल्ड क्लास फैकल्टी है बेटा। मतलब अगर आपको मैथ्स की जो हाई लेवल टाइप की फैकल्टी, अगर आपको ऐसे नॉलेज चाहिए जिनसे, CMI इसमें बेस्ट है। क्यों बेस्ट है, हम आगे चल के उनकी कुछ आपको बताने वाला हूँ पॉइंट्स इस, इस टाइप से है। जैसे देखो CMI जो फैकल्टी रहती है ना वो वर्ल्ड क्लास फैकल्टी है एंड एक्सचेंज प्रोग्राम, क्योंकि आ, इसके अंदर क्या रहता है ना, एक एक्सचेंज प्रोग्राम टाइप भी रहता है। मतलब आप अगर CMI में पढ़ रहे हो तो CMI का जो टाइप है वो वर्ल्ड के अंदर दूसरे जो बड़े-बड़े मैथमेटिकल इंस्टीट्यूट है उससे भी रहता है। तो कुछ बच्चे क्या ना एकेडमिक स्कोर के अकॉर्डिंग वहाँ भी चलता रहता है उनका एक्सचेंज ऑफर। बात कर रहा था मैं फैकल्टी के लिए, तो वो क्या होता है ना, member of international maths society. International maths society काफ़ी हाई लेवल रहता है बेटा। Member of Indian national science academy, और दूसरा पॉइंट भटनागर अवार्डी होते हैं बेटा। अगर कोई बच्चा थोड़ा सा जिसको बारे में जिस, जिसको पता ना, भटनागर अवार्ड जो इंडिया का काफ़ी फेमस अवार्ड रहता है, और इसका मतलब आ, मैंने तो कुछ ऐसे देखा था कि जिसको मिलता है उसको सिक्स लाख के अकॉर्डिंग एक प्राइज मनी मिलता है, फिर फिफ्टीन थाउजेंड पर मंथ मिलते रहता है। मतलब उसके अलावा काफ़ी रेस्पेक्टफुल ये अवार्ड है आपका।
ये तो हो गया आपके सी एम आई के जो फैकल्टी है उनके लिए। अब अपन अगर इसके बात करें कि इसमें कौन-कौन से एकेडमिक कोर्स है, जो मेन चीज़ है, है ना। तो एकेडमिक कोर्स में बात करूं तो इसके अंदर रहता है बीएससी के दो कोर्स है, BSc in mathematics and computer science, तीन साल का कोर्स रहता है ये, ठीक है। और दूसरा BSc in maths and physics, ये भी तीन साल का कोर्स रहता है, ठीक है। और ये तो बीएससी के लिए दो प्रोग्राम आगे। आगे अगर बात करें एमएससी के लिए तो ये होता है एमएससी इन मैथ्स, काफ़ी एमएससी में काफ़ी सारे प्रोग्राम है, MSc in data science, MSc in computer science, MSc के लिए इनके तीन प्रोग्राम रहते हैं। और अगर बात करूं मैं पीएचडी के लिए तो PhD in maths, PhD in data science और PhD, sorry, PhD in computer science and PhD in physics, इस टाइप की इनकी खूब सारे कोर्सेज हैं। अब होता क्या है ना, ये जो दो कोर्स है यूजी कोर्स, इनके लिए सीएमआई एक खुद का एग्जाम कंडक्ट करवाता है। उस एग्जाम के बारे में अपन डिटेल में डिस्कस करने वाले हैं। एमएससी के जो ये तीनों कोर्स है ना, है ना, ये लोग लेते हैं जेम के according, joint admission test of masters, जिसको आप फुल फॉर्म जानते हो ना। और ये जो पीएचडी वाले हैं इसके लिए इनका एक एग्जाम होता है JEST, joint entrance screening test, एक जेस्ट नाम से रहता है ये जेम, और इसके लिए इनका खुद का एग्जाम रहता है, ठीक है। तो उसके ऊपर डिस्कस करेंगे। तो पहला तो आपको ये एकेडमिक प्रोग्राम समझ में आनी चाहिए, कौन कौन से सीएमआई एकेडमिक प्रोग्राम है वहां पे। अब अगर अपन आगे बात करें एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया, कुछ भी अगर अपन रहते हैं तो एलिजिबिलिटी तो पता होना चाहिए कौन सा बच्चा कर सकते हैं। तो अगर अपन बात करें इसमें बीएससी के लिए वाले के लिए बात करें, जो बीएससी के जो दो कोर्स थे ना, है ना, बोथ कोर्स, उसके लिए तो सिंपल है, ट्वेल्थ पास होना चाहिए या ट्वेल्थ इक्विवेलेंट होना चाहिए और पीसीएम रहना चाहिए, ऑब्वियसली मतलब मैथ सब्जेक्ट तो उसका रहना ही चाहिए, सिंपल। बीएससी के जितने भी दोनों प्रोग्राम है वो। और अगर एमएससी वाले प्रोग्राम के लिए बात करें तो एमएससी वाले प्रोग्राम के लिए आपके पास बीए, बीएससी, बीई, बैचलर इन इंजीनियरिंग या फिर बी टेक इस टाइप की डिग्री होना चाहिए और स्ट्रॉन्ग कमांड होना चाहिए किसके अंदर। अगर आप, आप एमएससी इन, अ, कर रहे हो मैथमेटिक्स तो मैथमेटिक्स में कमांड होनी चाहिए, एमएससी इन डाटा साइंस कर रहे हो तो आपका मैथमेटिक्स, स्टेटिस्टिक्स, कंप्यूटर साइंस इसके अंदर आपकी होनी चाहिए अच्छी पकड़। एमएससी इन कंप्यूटर साइंस कर रहे हो तो आपका कंप्यूटर साइंस के अंदर अच्छी पकड़ रहनी चाहिए, ठीक है। ऐसे ही अगर आप पीएचडी के लिए जा रहे हो तो पीएचडी वाला बच्चा कौन-कौन अप्लाई कर सकता है, बीएससी, एमएससी इस टाइप के जो बच्चे हैं, और इक्विवेलेंट रहना चाहिए। अगर आप पीएचडी इन, अ, मैथमेटिक्स अप्लाई करो तो पहले मैथमेटिक्स होनी चाहिए, PhD in data science apply करो तो डाटा साइंस पहले होना चाहिए। ये तो एलिजिबिलिटी करे बहुत सिंपल है, कोई दिक्कत नहीं है। बात आती है जब बच्चे एग्जाम देने से पहले ना बच्चों के माइंड में आता है कि सर सीट कितनी है, अरे कितनी सीट पर हम लोग वहां पे कंपटीशन लड़ने वाले हैं। तो पहला चीज बता दूं, ये टफनेस लेवल काफी ज्यादा रहता है। जेईई एडवांस है उससे भी थोड़ा टफनेस लेवल रहता है, सिमिलर और कुछ प्रॉब्लम उससे टफ लेवल की भी रहती है। तो ये मतलब वही बच्चे एग्जाम की प्रिपरेशन कर सकते हैं जिनको रियली मैथ में इंटरेस्टेड है, या फिर जो चाहते हैं कि मेरा ऑल ओवर इंडिया मैथ्स में क्या लेवल है देखने के लिए भी ये बच्चे, खूब सारे बच्चे एग्जाम देते हैं। पहला बात अगर बात करूं तो मैंने, अ, ये देखा कि ये एग्जाम है ऑलमोस्ट टेन थाउजेंड, सॉरी रुपीज क्यों लिख रहा हूं, टेन थाउजेंड स्टूडेंट्स ये वाला एग्जाम देते हैं, है ना। एप्लीकेशन फॉर्म इतने आते हैं, है ना, और उसके अंदर हंड्रेड सीट्स रहती है, टोटल हंड्रेड सीट्स आपके पास एप्लीकेबल रहती है। मतलब, अ, जो, अ, सी एम आई सेलेक्टेड करती है इनमें से कट ऑफ निकाल के, वो भी अपन डिस्कस करने वाले हैं। उसमें से हंड्रेड सीट्स में आता है। अब, अब उसमें से कौन-कौन से एडमिशन लेते हैं, मोस्टली मैंने देखा कि फोर्टी फिफ्टी स्टूडेंट तक ही एडमिशन लेते हैं, है ना। हालांकि उसका रीजन क्या है वो भी मैं आपको बताने वाला हूं। तो पहले पता लगना चाहिए इतने ही सीट्स है इसकी, ठीक है, और ये इतने नंबर का, तो आप देख सकते हो लेवल क्या है एग्जामिनेशन का, टफनेस लेवल क्या है। दूसरा चीज सबसे मेन, सीएमआई एंट्रेंस एग्जाम का फॉर्मेट क्या है, इसको सुन लो ध्यान से, एक एक पॉइंट को मैं जो बोल रहा हूं ये काफी इंपॉर्टेंट है बेटा। ये क्या रहता है ना, पहला चीज तो ऑफलाइन एग्जाम होता है, है ना, एक एक पॉइंट मैं इसके बारे में बता देता हूं। ये ऑफलाइन एग्जाम रहता है। दूसरा चीज, ये पेन ऑफलाइन लिख दिया तो पेन पेपर तो अपने आप ही हो गया। ये थ्री आवर्स का एग्जाम होता है, ठीक है, और ओनली मैथ्स आता है इसके अंदर और कुछ नहीं आता है। अगर किसी बच्चे का फिजिक्स केमिस्ट्री थोड़ा वीक है, जिसको इंटरेस्ट कम होता है, ऑब्वियसली जिसका मैथ्स में इंटरेस्ट है वही यहाँ पे आएगा, ओनली मैथ्स रहता है। और क्या होता है ना, थ्री आवर्स का एग्जाम रहता है, और किस टाइप से वो देखो, दो पार्ट होते हैं इसके अंदर। पार्ट वन, पार्ट वन के अंदर आपके टोटल टेन क्वेश्चंस आते हैं और ये फोर मार्क्स के रहते हैं।
ठीक है, दस क्वेश्चंस आएँगे, फोर मार्क्स का ईच क्वेश्चन होगा, तो टोटल कितना हो गया, फोर्टी मार्क्स आ गए बेटा, फोर्टी मार्क्स आ गए। अब ये जो दस क्वेश्चंस है ये वेरी करता है। एक्चुअली सीएमआई एग्जाम का pattern year to year vary करता रहता है। कभी ये ऑब्जेक्टिव दे देते हैं, ये जस्ट वेरी ये यही वाला पार्ट करेगा दस क्वेश्चंस, ये जो टेन क्वेश्चंस है ये कभी ऑब्जेक्टिव, कभी इंटीजर टाइप के, कभी जो उनका मतलब जैसा उनको लगे। दूसरा पार्ट टू होता है, सिक्स क्वेश्चंस रहते हैं और ये टेन मार्क्स का हर एक क्वेश्चन होता है। ठीक है, ये कितना आगे सिक्सटी मार्क्स, टोटल कितना हंड्रेड मार्क्स का पेपर रहता है और तीनों घंटों में ये करना होता है। थ्री आवर्स का रहता है, पार्ट वन पार्ट टू दोनों रहते हैं। ये जो सिक्स क्वेश्चंस है ये होते हैं सब्जेक्टिव। एक्चुअल में यही डिसाइड करता है कि आप कट ऑफ क्लियर होगी या नहीं होगी। यही है जड़ इसका, यही है, क्योंकि इसमें जो क्वेश्चंस रहते हैं वो ओलंपियाड लेवल के रहते हैं आपके, ओलंपियाड्स लेवल। कैसे तैयारी करनी है, क्या क्या बुक्स फॉलो करनी है, क्या सिलेबस है, मैं बताऊंगा, छोड़ो मेरे पे, आगे बस देखते जाना वीडियो को लास्ट तक। इसमें इंटरेस्टिंग पॉइंट क्या है ना, जैसे आईएसआई में था, अगर आपने देखा है तो आईएसआई के अंदर भी था, और इसमें क्या है ना कि अगर आपका पार्ट वन का कट ऑफ क्लियर होता है तभी जाके आप पार्ट टू आपका चेक होगा। हालांकि अगर पार्ट टू में आपका कितना भी अच्छा क्यों ना हो, पार्ट वन की कट ऑफ होती है कुछ, जैसे ये यहाँ पे अप्रोक्सीमेटली ये रहता है sixteen to twenty two marks, इसी में वेरी करता रहता है। फोर्टी मार्क्स का टोटल होता है, इसमें से सिक्सटीन टू ट्वेंटी टू मार्क्स के बीच अगर आपकी कट, और ये भी क्या ना कि कट ऑफ भी क्या ना यार ऑब्वियसली वेरी करता है, है ना, लेकिन इतनी कट ऑफ अगर कुछ स्पेसिफिक वो कट ऑफ निकालेंगे, वो कट ऑफ आपकी पार्ट वन की क्लियर होगी तभी जाके आप पार्ट टू लिख सकते हो, है ना, तभी आपके सॉरी पार्ट टू लिख तो सकते हो, क्योंकि दोनों पेपर एक ही दिन होंगे आपके, दोनों मतलब एक ही पेपर में होने वाले हैं, part one and part two लिख तो सकते हो आप, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन चेक वो तभी होगा जब पार्ट वन का कट ऑफ क्लियर होगा तब। मैं अब एक बार रिपीट कर देता हूँ, थोड़ा अगर किसी को फंबल हो गया तो। पार्ट वन का कट ऑफ ये है, ये अगर आपका क्लियर होगा तभी आपका पार्ट टू चेक करेंगे वो लोग, नहीं तो पार्ट टू में आप कितना भी अच्छा क्यों ना हो चेक नहीं करेंगे, ये ध्यान में रख लेना। वो तो मतलब ये इसका काफ़ी इंटरेस्टिंग पॉइंट लगा मेरे को, क्या करते हैं लोग। कट ऑफ के लिए बात करें अगर अपन इसके, तो हालांकि मैंने ये सुना है कि सीएमआई अपना कट ऑफ डिस्क्लोज नहीं करता है, ठीक है, मतलब क्या कट ऑफ होगी इसकी वो इस टाइप की डिस्क्लोजेशन नहीं देता ये। फिर भी अगर अब मैं मोटा मोटा मैंने क्योरा के ऊपर देखा इन लोगों का, तो मोटा मोटा मेरे को ये नज़र आया कि पार्ट वन के अंदर जो 40 मार्क्स का रहता है उसमें ये लोगों का 25 टू 30 मार्क्स का कट ऑफ जाता है, और पार्ट टू जो 60 मार्क्स का था उसमें 35 टू 40 मार्क्स का कट ऑफ जाता है। कहने का मोटा मोटा मतलब ये 65 to 60 to 65 total, total 60 to 65 marks का कट ऑफ जाएगा आपका, है ना। हालाँकि डिस्क्लोज तो नहीं करते हैं वो लोग, लेकिन इतना मोटा मोटा आइडिया लगा सकते हैं कि इतने मार्क्स का कट ऑफ रहता है आपका, तो काफ़ी ज़्यादा टफनेस लेवल है। अब इसमें मैं एक पॉइंट और ऐड कर दूं बेटा आपका, जो student I N M O awardee है, लिख देता हूं मैं I N M O, ये अगर किसी ने क्लियर किया है तो वो डायरेक्ट एडमिशन उसको मिलता है, डायरेक्ट एडमिशन उसको I S I sorry C M I exam लिखना भी नहीं पड़ता है, डायरेक्ट उसको पास कॉल आता है, डायरेक्ट उसको एडमिशन मिल जाता है, है ना। और जो आपका ये जिसका क्लियर नहीं है उसको ये पार्ट वन पार्ट टू आपके दो पेपर देने पड़ते हैं। पार्ट वन का क्लियर कट ऑफ क्लियर होता है तो पार्ट टू के अंदर जाता है, ठीक है। नेक्स्ट सिलेबस के लिए बात करें तो मैंने बोला था एक एक पॉइंट आपके लिए मैंने बड़ा बताया है यहाँ पे, मैंने डिटेल में आपको कहीं पे भी घूमने की जरूरत नहीं है, सिलेबस क्या हुआ क्या नहीं होगा, अलजेब्रा में क्या क्या पोर्शन है सारा डिटेल में लिख दिया बेटा। तो वीडियो को एक बार लाइक जरूर कर दीजिएगा। यहाँ पे अलजेब्रा के अंदर आपका क्या आएगा, A P G P H P, ये पढ़ लेना है। इसी के अंदर A M G M H M और related inequalities, polynomial equations, roots of polynomials. मैं सिलेबस में एक चीज आपको बता दूं, सिंपल सा कंसेप्ट, जो बच्चे जेई एडवांस का प्रिपरेशन कर रहे हैं वो जेई एडवांस की लेवल की तैयारी करते रहो, प्लस एक्स्ट्रा थोड़ा सा टाइम निकाल के जो ज्योमेट्री ऑफ नंबर थ्योरी है एक, जो इसका एक एक्स्ट्रा सिलेबस माने जो अपने जेई एडवांस में नहीं है वो उसकी एक्स्ट्रा आप प्रैक्टिस कर सकते हो, ज्योमेट्री ऑफ नंबर थ्योरी। बाकी जितना भी जेई एडवांस का सिलेबस है डिटो सेम रहता है, है ना। तो उस अगर जेई एडवांस की प्रिपरेशन कोई बच्चा कर रहा है प्लस उसमें number geometry of number theory practice extra और कर लेना, है ना। कहां से करूं प्रैक्टिस के लिए, मैं एक चीज पॉइंट और भी बता दूं, सीएमआई की वेबसाइट पे जाना, उस पर लास्ट ईयर के जितने चार पांच साल के पेपर्स है वो देख लो, आइडिया लग जाएगा मोटा मोटा किस टाइप के क्वेश्चंस आते हैं वहां पे। दूसरा सिलेबस देख लो, फिर आपका अलजेब्रा में matrix, determinants, linear equations, solubility of equations, ये आपके दो अलग है नंबर थ्योरी वाले। Binomial theorem and multinomial theorem, PNC, permutation and combination, mathematical induction, prime numbers, number theory वाले देख लेना अच्छे से इनको, क्योंकि बाकी आप देख ही रहो। लॉगरिथमिक्स, प्रोबेबिलिटीज, ज्योमेट्री वाले पे बात करें तो vectors, triangles, 2D geometry for conics, 2D geometry जो अपना straight line, circle, ellipse, hyperbola, parabola जितने भी पढ़ते हैं वो, टेंजेंट्स रिलेटेड जो क्वेश्चंस होते हैं वो वाले, measurement of area and volume है ना, जो कौन जो अलग अलग अपन पढ़ते हैं ना वो वाले भी आपको ये मतलब एओडी में कवर कर लेते हैं वैसे इसके फॉर्मूले अगर आप पढ़ते हो तो। कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री ये भी देखने वाला चीज़ है नया। ट्रिग्नोमेट्री में ट्रिग्नोमेट्री एडिशनल फॉर्मूले, सब्ट्रैक्शन फॉर्मूले, डबल एंगल फॉर्मूले, और कैलकुलस के अंदर एलसीडी, लिमिट, कंटिन्यूटी, डेरिवेटिव, डिफरेंशिएबिलिटी जिसको बोलते हैं, इंटीग्रल कैलकुलस पूरा देख लेना, इंडेफिनेट, डेफिनेट इंटीग्रेशन, और maxima and minima, convergence criterion, complex number and roots of unity. ये सिलेबस था जो आप वीडियो पॉज करके स्क्रीनशॉट ले सकते हो, ठीक है। आगे बात करें ना, फीस लिखा है मैंने बड़े बड़े अक्षरों में, यहां पे आके ना मैं ये बोलूंगा आईसीआई इज बेस्ट, और आईसीआई पाकिस्तान वाला नहीं। क्यों ये बोलूंगा? क्योंकि आईसीआई का फीस रहता है जीरो रुपीज बड़ा, कोई आपसे ट्यूशन फी नहीं लेता, हालांकि वो आपको फाइव थाउजेंड का स्टाइफंड या फेलोशिप बोलता है वो भी अवेलेबल करवाता है। इसका थोड़ा सा क्या ड्रॉबैक है ना कि इसका एक लाख, वन लाख पर सेमेस्टर ट्यूशन फीस रहता है। बस यहीं पे आके मेरी, मेरे को लगा अरे ये क्या है, ये क्या है भैया, एक एक लाख रुपए ट्यूशन फीस, मतलब पर ईयर अगर बात करूं मैं तो टू लैक्स आ जाएगा, क्योंकि दोनों सेमेस्टर मिला के, और ओनली ट्यूशन फीस की बात कर रहे हैं। बट सुनो बेटा ध्यान से, घबराना नहीं है, क्योंकि, अ, एक्चुअली सीएमआई की जो कमेटी है उन लोगों का ये कहना है कि, अ, जो आईएनएमओ अवार्डी है उनके लिए वो लोग स्कॉलरशिप डिसाइड करते हैं, अ, ठीक है, और कितने परसेंट स्कॉलरशिप है वो उनके स्कोर के ऊपर डिपेंड करता है। दूसरा चीज़, सीएमआई एग्जाम में जो आपकी परफॉर्मेंस रही है उसके बेस पे आपको कुछ स्कॉलरशिप भी अवेलेबल करवाई जाती है। तीसरा चीज़, अगर आप इन दोनों कैटेगरी में से भी नहीं आ रहे हो और आपको फाइनेंशियली दिक्कत है, आप इतना पे नहीं करना चाहते हो, लेकिन आप इसके इच्छुक हो, इंटरेस्टेड है आपको ये करने का, तो आपको करना क्या है, आपके डॉक्यूमेंट्स जो इनकम सर्टिफिकेट जो भी अपने रहते हैं फाइनेंशियली, अ, अपने शो कर पाए कितना अपना है इनकम, तो वो डॉक्यूमेंट्स आपको सीएमआई कमेटी को सबमिट करने हैं। वो कमेटी फिर क्या डिसाइड करती है कितना परसेंट स्कॉलरशिप देगी। मतलब उन लोगों का ये मानना है कि कोई पैसे की कमी के रहते ये कॉलेज में एडमिशन मतलब ना ले कोई बच्चा, ऐसा नहीं होना चाहिए। वो कमेटी से एक बार डिस्कस करे, कुछ ना कुछ स्कॉलरशिप आपको जरूर मिलती है। तो फीस के लिए थोड़ा सा ये कंसर्न देख लेना।
स्कॉलरशिप एंड फेलोशिप या फिर स्टाइफंड जिसको बोलते हैं, तो मैंने बता ही दिया था, एक दो जो आईएनएमओ अवार्डी है उनके लिए रहता है। और दूसरा चीज़ आपका हर एक साल जो थ्री इयर्स का मैंने प्रोग्राम बताया था आपका, हर एक साल क्या है ना अकेडमिक रिजल्ट देखा जाता है। फर्स्ट ईयर आपका कंप्लीट हुआ, फर्स्ट ईयर का आपका अकेडमिक रिजल्ट देखा जाएगा, उस अकेडमिक रिजल्ट के बेस पे आपकी सेकेंड ईयर की फीस में भी स्कॉलरशिप मिलती है। मतलब इन लोग जो बच्चे पढ़ने वाले हैं उनके लिए काफ़ी ज़्यादा स्कॉलरशिप रखा है इन लोगों ने। प्लस में आपके अकेडमिक रिजल्ट के बेस पे ही आपको फाइव थाउजेंड मंथ पर मंथ, मतलब मंथली आपको स्टाइफंड भी मिलेगा। वो किन बच्चों को मिलेगा वो प्योरली डिपेंड करता है आपके अकेडमिक परफॉर्मेंस पे। तो ये प्योरली कमेटी के ऊपर है कि वो अकेडमिक परफॉर्मेंस आपकी देख के डिसाइड करते हैं। प्लेसमेंट के लिए बात करूं तो प्लेसमेंट पहला चीज़ तो आप जो लेटेस्ट प्लेसमेंट है अभी 21 वाला वो आप जाके देख सकते हो, 22 वाला placement at the rate C M I dot A C dot in के ऊपर जाके एक प्लेसमेंट, बहुत सारे प्लेसमेंट के लिए ना ये एक कंपनी है, वो खूब सारे कॉलेजेस के अंदर क्या करता है ना, प्लेसमेंट का जो जितना भी ऑपरेशंस रहते हैं है ना, आपका मतलब कंपनी का और कॉलेज के बीच में जितने भी बीच की जो ऑपरेशंस रहते हैं वो ये कंपनी देखती है, खूब सारे कॉलेजेस के अंदर रहते हैं। तो सीएमआई का भी इसी के अंडर रहता है। कितने स्टूडेंट बैठते हैं तो ये 50 बीएससी स्टूडेंट इसके अंदर बैठते हैं और 70 एमएससी स्टूडेंट को एलिजिबल होते हैं आपके प्लेसमेंट ऑफर के लिए। अब फिर वही माइंड में आता है कि सर फिर प्लेसमेंट है किस टाइप का, तो मैंने कुछ डाटा आपको समझाने के लिए लिखे हुए हैं। इस टाइप से ईयर दिया हुआ है कि 21 और 2021 में क्या था ना, मैक्सिमम गया था 18.4 लाख पर एनम, एवरेज कितना था मीन जिसका निकाले तो 12.99 लाख पर एनम। ये डाटा ऑब्वियसली उनकी सी एम आई की वेबसाइट से ही लिए हुए बेटा। 1921 में देख सकते हो 20 लाख पर एनम, काफ़ी अच्छा है, काफ़ी अच्छा है। और ये 14 लाख पर एनम। एक्चुअली होता क्या ना कि अपन एक रेशो निकला जाता है कि अगर अपन आप एजुकेशन लोन ले रहे हो और कितना उसका प्लेसमेंट है, तो उसका अगर एक, एक परफॉर्मेंस एक, एक, एक सॉरी कोफिशिएंट निकल के आता है तो वो कोफिशिएंट काफ़ी अच्छा रहता है इस कॉलेज के लिए। मतलब लोन अगर कोई बच्चा लोन लेके भी ये पढ़ाई करता है इसके लिए तो भी बेनिफिट्स है, मतलब फ्रूटफुल है, कोई दिक्कत नहीं है। नाइनटीन ट्वेंटी, एटीन नाइनटीन का इस टाइप का रहता है, मतलब आप एक बार वीडियो पॉज करके देख सकते हो किस किस टाइप से है। इंक्रीजिंग ही हो रहा है ना, ऐसी कोई बात नहीं है। ये शायद कोरोना की टाइम की बात है, थोड़ा सा उस टाइम रह गया होगा। बाकी इस बार वाला आप एक बार इसकी वेबसाइट पे जाके विजिट करके देख सकते हो।
अब अगर बात आई बच्चों के माइंड में, ठीक है सर हमें इंटरेस्ट आ गया, कुछ बच्चों को जो रियली इंटरेस्टेड है, तो सर इस साल कब उसका एग्जाम है, कब एप्लीकेशन फॉर्म निकल रहा है वो देख लो आप। एप्लीकेशन फॉर्म आपका रिलीज होगा ट्वेंटी फर्स्ट मार्च से लेके थर्टी अप्रैल तक। एग्जाम डेट है वो twenty two May two thousand twenty two Sunday के दिन होगा, और वही timing three hours two P M to five P M, part one part two दोनों आपके रहते हैं। तो ये थोड़ा सा आप नोट कर लेना अगर कोई इंटरेस्टेड है तो। बाकी अगर बात करूं बुक्स के लिए बेटा, तो बुक्स में मैंने आपको यहाँ पे रेफर कर दिया। अगर कोई बच्चा अगर जेईई एडवांस की प्रिपरेशन के अलावा एक्स्ट्रा टाइम निकाल पा रहा है तो बुक्स के लिए बात करें तो प्री कॉलेज मैथमेटिक्स, मतलब जो आप अभी आपके कॉलेज से पहले जो तैयारी में जो बुक्स यूज कर रहे हो वो वाला आईएनएमओ बुक आप यूज कर सकते हो, Rajiv, elementary number theory by David M Burton, test of, ये काफी फेमस बुक है, इसको टोमेटो नाम से बोलते हैं, ये काफी फेमस बुक है। तो कोई बच्चा अगर आईएसआई की प्रिपरेशन भी करना, ये आईएसआई वाले एग्जाम के लिए भी है, लास्ट ईयर की खूब सारी इसमें इसके अंदर आईएसआई एग्जाम के लिए मिलता है, तो दोनों सिमिलर है पैटर्न, आप आईएसआई की भी तैयारी साथ में कर सकते हो, सीएमआई दोनों के लिए। Test of mathematics at ten plus two level, tomato नाम से ये बुक फेमस है। ऑल ओलंपियाड्स बुक्स, क्योंकि मैंने ओलंपियाड वाला बता ही दिया था। अमिताभ अग्रवाल कैलकुलस का काफ़ी फेमस बुक है, इसकी भी क्या आप प्रॉब्लम्स देख सकते हो। एस एल लोनी दोनों के लिए, ट्रिग्नोमेट्री और कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री के लिए। और I N Maroon and G N Burman, ये काफ़ी फेमस बुक है, जी एन बर्मन भी कैलकुलस के लिए, क्योंकि इसको खूब सारे स्टूडेंट इसको भी यूज करते हैं कैलकुलस के लिए। अमिताभ अग्रवाल को लिए भी यूज करते हैं लोग। तो thank you, आपको वीडियो अच्छा लगा तो बड़ा लाइक एंड शेयर कर दीजिएगा, और किस टाइप की आपको और इसके अंदर जानकारी लेनी है तो कमेंट सेक्शन में डाल दीजिएगा। All the.